यह राइस वेलकम बेक टो मैं चैनल सो आज के वीडियो में हम बात करने वाले है कि वाट कोड़ बीड़ी जी आरफ एक्सपेक्टेड कट ओफ ऑफ 2023 औराइट सो कुछ चीजें हैं जो मेंटर करती हैं आपका कट ओफ डिसाइड करने के लिए तो पहली चीज होती है कि पैपर का लेवल कैसा था इस बार जो देखने में आया है वो था इजी टू मोडरेट लेवल पे तो ज्यादत तर लोगों का कहना है कि वो इजी था कि हर कोई मैंने देखाए कि आराम से 200 प्लस तो स्कोर करना इतना डिफिकल्ट नहीं था 200 मार्क्स तो आराम साब ले सकते थे इतन गरजा गरजा स्टूडंस के तरिक सथ चीजह है किनमर ओफ सीट्स कितनी रहती है थो समगता को स्टूडंस का पर्फॉर्मन पद्र ज्यादधा अगर ज्यादा स्टूडंस ने पर्फॉर्म अच्छा कर 0जा सब के मार्क्स जिएदा होंगे और सिच्राप से fit हो जाते होंगे तो फिर obviously बात है कि cutoff भी high जा सकता है फिर फूर्ट चीज है कि maximum marks कितने है suppose कर लो कि अगर 400 seats है for category 1 और टोपर के marks है 258 अरांग तो फिर इससे नीचे नीचे चले आओ और देखते ही कि कितने कितने marks सबके बनते है paper का level केसा है और कितने बच्चों ने कितने students ने performance केसा किया है तो जितना मैंने देखा है और मैंने सुना है तो अच्छा खासा score कर रहे है like 220 अरांग बी 220 अब भी बहुत लगों के marks है तो उसे साब से जो cutoff जानी चाहिए for the general category I am saying and for the category 1 it should around 210 आसपास तो जाएगा ही जाएगा like 200 प्लस तो आरांग से आप मान ही लो लेकिन 210 आसपास जा सकता है और for category 2 आप मान सकते हैं कि 200 आसपास इसमें से आप plus और 5 plus minus 5 कर सकते हैं और यहाँ पे भी क्यूंकि हर कोई आरांग से 200 ला रहा था तो इतना तो cutoff बन सकता है तो यह मेरा expected cutoff था बाकी categories भी इसे साप से 10-10 marks या फिर 10-20 marks reduce करके अपना देख सकते हैं कि अगर आपका score है 200 marks तो आप sure shot हो जाएगी आपका किसी एक category में तो हो रहा है तो अगर आपके marks 200 आसपास भी बन रहा है तो यह और आपका जाजाएगी किसी एक category में तो हॉगा और यहस इनेक्स TEN DAYS और वीड लिए टीन वीक आपके अगर ऑफिशल कॉट उपीड़ कि व्टीश्याट साड़ that's it for today in this video i hope you like it and yeah do not forget to subscribe to my channel and if you feel it worth it then you can share it with your friends or friend as well thank you so much for watching this video we'll see you soon